Hello friends, welcome my YouTube channel follow study. Friend, जैसा कि आपको पता है कि एनटीपीसी का एग्जाम लगभग छः से सात महीने चला और उसका आंसर की आए हुए लगभग एक से डेढ़ महीने हो चुका है और अभी तक कोई भी ऑफिशियल और रिजल्ट का भी कोई अनाउंसमेंट रेलवे की तरफ से नहीं किया गया है। तो फिलहाल आज हम इस वीडियो में बात करेंगे रिजल्ट आने से कुछ समय पहले ही, जो कि आपको मालूम है कि रिजल्ट रेलवे कभी भी घोषित कर सकता है और क्यों नहीं कर रहा है रेलवे के द्वारा एनटीपीसी या फिर ग्रुप डी का जो रिजल्ट डेट है वो क्यों नहीं किया जा रहा है, उसके बारे में भी आगे वीडियो में बताएंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। आज का जो सबसे पहला हमारा टॉपिक है, ये जो मैंने SAFE SCORE के बारे में बताया है। तो सबसे पहले कुछ मैं आपको डेटा दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने SAFE SCORE के लिए यहाँ पे अलग-अलग चैनल से अलग-अलग यहाँ पे डेटा लिया है। लगभग साठ हज़ार सत्तर हज़ार तक यहाँ पे वोटिंग हुआ है। तो देखिए एनटीपीसी के लिए ये पोल किया गया था, पूछा गया है कि आपका रॉ मार्क्स कितना आया था। तो यहाँ पे रॉ मार्क्स बताया गया है। देखिए 54% का जो 54% जो स्टूडेंट है उनका जो रॉ मार्क्स है 50 से 60 के बीच है, और जो 21% स्टूडेंट है जिनका मार्क्स है 60 से 70, और 8% लोगों का है 70 से 80, और 3% लोगों का है 80 से 90, और लगभग इससे भी कम या फिर इससे ज़्यादा हो सकते हैं उसमें 14% हैं। तो देखिए यहाँ पे ऑन एन एवरेज यहाँ पे देखिए सबसे ज़्यादा किस में परसेंटेज ज़्यादा है, आपको दिख रहा होगा कि 50 से 60 के बीच में सबसे ज़्यादा यहाँ पे 54% यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, और 60 से 60, 70 तक यहाँ पे 21% देखने को मिल रहा है। और देखिए यहाँ पे तो इन दोनों की तो हम बात ही नहीं करेंगे, जैसा कि आपको मालूम है ये तो पहले ही क्वालिफाई हैं 52 के लिए। डाउट हमें यहाँ इन दोनों में मिल रहा है। बाकी हम आगे बात करते हैं क्या है इसका पूरा फंडा। अगला जो हम डेटा निकाल के आते हैं, निकल के आता है, देखिए ये अगला डेटा है। यहाँ पे तिरसठ, सॉरी तेईस हज़ार लोगों ने वोट किया है, तेईस हज़ार स्टूडेंट ने। यहाँ पे मैंने आपको बताया था यहाँ पे चौंसठ हज़ार स्टूडेंट ने यहाँ पे अटेम्प्ट किया है इस सर्वे को। तो यहाँ पे, यहाँ पे तेईस हज़ार वोट्स किया गया है। तो इसमें 44% स्टूडेंट ने, जिसका नंबर है 40 से 50 के बीच में उनका रॉ मार्क्स है, और 31% जो स्टूडेंट हैं उनका जो मार्क्स है 50 से 60 के बीच में है। 17% स्टूडेंट का 60 से 70 है, 5% जो कि 70 से 80 के बीच में आते हैं, और 3% जो ऐसे स्टूडेंट है जो कि 80 प्लस स्टूडेंट है यहाँ पे नंबर आ रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने भी आपको पिछले में भी बताया कि इन दोनों का तो हमें बात ही नहीं करना है, ये किसी भी जोन से हैं, ये ऑलरेडी क्वालिफाई हैं सीबीटी टू एग्जाम के लिए। चलिए एक और डेटा दिखाते हैं, फिर उसके बाद हम बात करेंगे SAFE SCORE के बारे में। अगला आता है, देखिए यहाँ पे 72,000 यानी बहत्तर हज़ार वोटिंग किया गया है स्टूडेंट के लिए, और ये भी रॉ मार्क्स के लिए ही एनटीपीसी का मैंने डेटा लिया है। तो देखिए 38% यहाँ पे जो नंबर है, थर्टी पर थर्टी एट परसेंट स्टूडेंट का 40 से 50 के बीच में है, और 31% का जो है 50 से 60 के बीच में नंबर है, और 21% जो स्टूडेंट है उनका 60 से 70 के बीच में उनका रॉ मार्क्स है, और 7 और यहाँ पे 3% 70 और 70 से 80 और 80 प्लस। तो इनका तो हमें बात ही नहीं करना, मैंने पहले ही आपको बता दिया ये ऑलरेडी क्वालिफाइड है सीबीटी टू एग्जाम के लिए। ओके, अब देखिए फ्रेंड्स, अगर हम बात करें यहाँ पे, मैंने तीनों ही सर्वे एक बार फिर से आपको दिखा देता हूँ तीनों सर्वे। देखिए यहाँ पे साठ से सत्तर, यहाँ पे इक्कीस परसेंट है। सबसे ज़्यादा जो देखने को मिल रहा है पचास से साठ के बीच में। यहाँ पे मैंने आपको बताया चालीस से पचास के बीच में यहाँ पे फोर्टी फोर है, जबकि चालीस से पचास में यहाँ पे थोड़ा डाउट हो सकता है कि आप C B T C B T two के लिए अगर डेंजर जोन से है तो हो सकता है कि आप क्वालिफाइड ना हो, लेकिन हम आगे इस पर भी बात करेंगे। यहाँ पे पचास से साठ के बीच में ज़्यादा फंडा हमारा यानी ज़्यादा स्टूडेंट इसी के अंडर आ रहे हैं जो हल्का तैयारी कर रहे थे, यानी लगे हुए थे तैयारी प्रिपरेशन में, उनका लगभग पचास से साठ नंबर तो आ ही रहा है। तो यहाँ पे थर्टी थर्टी वन परसेंट लोगों का ये आ रहा है और साठ से सत्तर के बीच में सत्रह परसेंट यहाँ पे तेईस हज़ार का वोटिंग है। अगला जो यहाँ पे बहत्तर हज़ार स्टूडेंट ने वोटिंग किया है तो उनका यहाँ पे आप देख सकते हैं साठ से सत्तर वालों के बीच में ट्वेंटी वन और thirty percent, thirty one percent student का पचास से साठ के बीच में आ रहा है ऑन एन एवरेज। तो फ्रेंड्स कुल मिला के यहाँ पे जो ऑफिशियल यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि क्या SAFE SCORE हो सकता है आपका आने वाले एग्जामों के लिए। और देखिए फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं कि जब भी आपका रिजल्ट आता है N T P C C B T first का, आपका जो रिजल्ट है और जो सी बी टी टू का एग्ज़ाम का डेट है वो दोनों साथ ही मेंशन करके आएगा। और साथ नहीं भी आया तो एक दिन के बाद आपका सी बी टी टू का जो रिजल्ट, जो एग्ज़ाम डेट होगा उसका आपको रेलवे की तरफ से ऑफिशियल नोटिस आ सकता है, क्योंकि रेलवे ने पहले से ही बताया है। और पहले भी हम 2018 में जो हुआ था एन टी पी सी का, या इससे पहले जो एग्ज़ाम्स हुए हैं उसका एनालिसिस करते हुए जब भी सी बी टी टू का जो एग्ज़ाम डेट दिया गया है, यानी कि सी बी टी फर्स्ट का जब रिजल्ट आया है उसके बाद सी बी टी टू का जो एग्ज़ाम डेट दिया गया है तो वो तुरंत ही दिया गया है। जैसे ही सी बी टी फर्स्ट का रिजल्ट आता है तुरंत उसके बाद आपको सी बी टी टू का 40 से 45 या फिर कह लीजिए एक महीने के अंदर भी आपका एग्ज़ाम हो सकता है। मिनिमम आपको एक महीने आपको मिलेंगे, आप ज़्यादा से ज़्यादा 40 या 45 दिन अपनी तरफ से आप ऐड कर सकते हैं। तो आपको मैक्सिमम अगर रिजल्ट आने के बाद 40 दिन का लगभग टाइम आपको दिया जाएगा रेलवे की तरफ से, और उसके बाद सी बी टी टू का एग्ज़ाम आपसे ले लिया जाएगा। तो मैं आपको बता दूं SAFE SCORE आपका क्या है। देखिए फ्रेंड, जिनका भी आ रहा है 56 प्लस, यहाँ पे मैं रॉ मार्क्स की बात कर रहा हूँ, 56 प्लस जो भी आ रहे हैं या फिर 55 भी जिनके आ रहे हैं, तो मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि फ्रेंड्स आपको तैयारी में पूरी तरह से अभी भी वक्त है। जैसा कि आंसर की आए हुए एक डेढ़ महीना हो गया है, लेकिन अभी भी वक्त है। जो भी स्टूडेंट होपलेस है यहाँ पे, उनको उनको लग रहा है कि अभी आने वाले एग्जाम के लिए मैं क्वालिफाइड नहीं हो पाऊंगा, तो फ्रेंड्स और भी आने वाले एग्जाम है, अगर आपने ग्रुप डी के लिए अप्लाई किया होगा या फिर और भी एग्जाम्स हैं उसमें भी रीजनिंग, मैथ और जो भी आपका जनरल अवेयरनेस है वो भी आते हैं, तो अगर आप यहाँ से प्रिपरेशन करते हैं तो आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला है और क्या पता आपका निकल ही जाए। तो फ्रेंड्स आपको अपना जो प्रिपरेशन है जारी रखना है। हो सकता है अगर इसमें आपका नहीं हुआ तो दूसरा एग्जाम्स में भी तो मैथ्स, जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग तो आते ही हैं, भले ही उसमें हिंदी या फिर इंग्लिश पर्टिकुलर सब्जेक्ट पूछ लिए जाते हैं, लेकिन ये तीनों कॉमन सब्जेक्ट तो आपसे पूछे ही जाते हैं। तो फ्रेंड्स आप फिफ्टी, फिफ्टी फाइव प्लस जो भी स्टूडेंट है, और मैं आपको बता दूं जो भी डेंजर जोन से है, जैसा कि आपको पता है कि आला, मैं आपको बता दूं कि सात से आठ फेजेस में एग्ज़ाम हुआ था आई थिंक। तो जो भी पहला फेज़ था और सेकेंड फेज़ था, तो इन दोनों का जो पेपर था एनालिसिस के अनुसार इन दोनों पेपर और भी जो फेज़ हुए थे उन उन सब की तुलना में थोड़ा सा आसान था। आपको भी मालूम था जो जिन्होंने ही फर्स्ट फेज़ में और सेकंड फेज़ में एग्ज़ाम दिया है उनका पेपर और जो पिछले फेजेज़ में हुए हैं उनकी तुलना में थोड़ा सा आ, थोड़ा सा आसान, दो चार पाँच नंबर यहाँ पे मैं आपको कह सकता हूँ कि थोड़ा आसान था, ऐसा नहीं है कि टफ था। जबकि इन दोनों शिफ्ट के बाद में जो भी फेजेज़ में एग्ज़ाम हुए उनका थोड़ा सा टफ पेपर था, मैं ऐसा बोल सकता हूँ इन दोनों की तुलना में, बाकी टफ नहीं था। इन दोनों फेजेज़ की तुलना में थोड़ा सा वो टफ था, तो नॉर्मलाइज में वो मेंटेन कर लिया जाएगा, ऐसी बात नहीं है। तो देखिए यहाँ पे मैं बता दूँ कि फर्स्ट फेज़ और सेकेंड फेज़ के बाद जितने भी स्टूडेंट का 55 प्लस आ रहा है नंबर या 55 आ रहा है, तो वो अपना 99% अपना होप रखें कि वो उनका क्वालिफाइड एग्ज़ाम हो सकता है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में भी आपका नंबर बढ़ सकता है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं वो बहुत रेयर केस में आपका जो आपने बहुत सारा रॉन्ग किया होगा या फिर क्या रेलवे का फंडा है नॉर्मलाइजेशन का फार्मूला भी आया है उसके अनुसार, या फिर फर्स्ट फेज का हो या फिर सेकंड फेज का हो, उन दोनों फेजेज में या फिर अलग-अलग शिफ्ट में जिनका भी थोड़ा आसान पेपर आया है उनका एक से दो नंबर माइनस भी हो सकता है रॉ मार्क्स में से। तो मैंने यहाँ पे आपको बता दिया कुल मिला के कि 55 या 55 प्लस जिनका भी नंबर आ रहा है, समय बहुत कम है। जैसा ही आपको शिफ्टी फर्स्ट का रिजल्ट दिया जाएगा तुरंत आपका शिफ्टी टू के लिए एग्ज़ाम डेट निर्धारित कर दिया जाएगा और बहुत ही कम समय में आपका एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। तो फ्रेंड्स आप अपना प्रिपरेशन ज़ोरों शोरों से करें, क्योंकि टाइम बहुत कम देगा रेलवे आपके एग्ज़ाम डेट के लिए सी बी टी टू का। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो जरूर से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में, और ऐसी ही वीडियो का ऑफिशियल नोटिस पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन का निशान है घंटे का, उसे भी क्लिक करके ऑल का ऑप्शन जरूर सेलेक्ट करें, ताकि जब भी हम कोई अगली वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और फ्रेंड्स चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आने वाले समय में यानी एक से दो दिन में मैं आपको ये बताऊंगा कि एनटीपीसी जो रिजल्ट है रेलवे की तरफ से पांच सबसे बड़े, पांच जो बड़े कारण हैं वो किन की वजह से एनटीपीसी जो रेलवे का रिजल्ट है वो आने में इतना देर क्यों हो रहा है, इतना लेट क्यों हो रहा है, मैं आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगा। तो चलिए आज तक आज के लिए इतना ही।